यस नमस्कार गाइस, आज मैं निशांत कपूर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने BYJU'S Exam Prep में। और यहां पर मैं लेकर आया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी डिटेल, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपका एग्जाम थर्टीन्थ ऑफ जून से स्टार्ट होने वाला है टेंटेटिवली, तो उसके लिए कुछ Exam Pattern में चेंजेस हुए हैं या नहीं, इसके बारे में ये वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। अगर आप उसको जो UGC NET का नोटिफिकेशन है, जो UGC NET का जो फॉर्म आया है, अगर आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे, जो नोटिफिकेशन आई है अगर आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें एंड में लिखा है कि हर एक यूनिट से पेपर वन की हर एक यूनिट से जो है बराबर बराबर सवाल आएंगे। यानी कि आपको पता है कि दस यूनिट होती हैं और हर यूनिट से पाँच सवाल आएंगे, तो तभी जो है पचास सवाल वहाँ पर होंगे और हर सवाल दो नंबर का होगा, यानी कि हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा। तो बच्चे क्या करते हैं, काफ़ी बच्चे जो है ऐसा रिप्लाई करते हैं, मैसेजेस करते हैं और हर जगह पर टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, और कहते हैं कि सर अगर हम ऊपर की पाँच यूनिट पढ़ लें या नीचे की आठ दो यूनिट छोड़ दें तो क्या हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना, ऐसा लिखा हुआ है वहाँ पर, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है। कभी हायर एजुकेशन से, कभी आईसीटी से, कभी एनवायरनमेंट से ज़्यादा सवाल आ जाते हैं, कभी जो है बाकी यूनिट से कम आ जाते हैं। तो you never know कि क्या होने वाला है, पैटर्न में चेंजेस होते रहते हैं, पिछले दो तीन साल से ये देखे गए हैं। तो आप ऐसी गलती बिल्कुल मत कीजिएगा, हर एक यूनिट को बराबर बराबर इंपॉर्टेंस दीजिएगा। आपको नहीं पता कहाँ से ज़्यादा सवाल आएंगे और कहाँ से कम आएंगे, तो इस बात का ध्यान रखना है। दूसरा सवाल जो बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर पेपर वन में सेफ स्कोर क्या होगा एग्जाम को क्रैक करने के लिए, तो मैं कहूंगा कि अगर आप पचास में से अगर आप थर्टी टू थर्टी फाइव क्वेश्चंस को क्रैक कर लेते हैं सही, पचास में से थर्टी टू थर्टी फाइव क्वेश्चंस अगर आप सही क्रैक कर लेते हैं तो आपके बहुत ब्राइट चांसेस हो जाते हैं एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो ये दोनों बातें हमेशा ध्यान रखनी है कि टारगेट लेके चलना है पैंतीस सैंतीस क्वेश्चन, तीस से पैंतीस क्वेश्चन का टारगेट लेके चलना है पेपर वन में, और हर एक यूनिट को पढ़ के जाना है, चाहे आप उसमें थोड़ा सा वीक हो या स्ट्रांग हो, जो भी हो, लेकिन आपने हर यूनिट को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है। तो ध्यान रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूंगा। Thank you so much guys.